के से वारकशीट ये कैसे वार अगर उसके बाद तब यहां पर जाकर आप सब्टोटल करें और को सम करके और अगर quantity भी करना है तो आप क्या करिएगा यहां पर जा करके सम करिएगा और तब आपको तोटल पशा लेगा लेकिन एक बार में एक ही city का आप कर पाईएगा और आपको फ़र ताइम लगेगा तो इसके लिए आपको क्या करना है शॉट कट की यूज करके इसको आपको सब टोटल एक बार में कर देगा तो आपको जिस पहले आपको control जी करना पर यह इसको पूरा city को select करिए और उसके बाल यहां पर city को select करिए जहां से आपको insert करना है वहां से select करिए blank line और control जी करिए फिर special करिए फिर constant करिए फिर इसके बाद इस line को blank line को fix करना है ओके करेंगे हम अब control shift और plus करेंगे तो यहां पर entire row हमको insert करना है हर city के बाद तो okay करेंगे तो देखी हर city के बाद एक row आपकी insert हो जाएगी अब जब row insert हो गई तो अब हमको सब total करना है तो इस वाली range को select करेंगे और control G करेंगे फिर special में जाएगे फिर blank select करेंगे फिर okay करेंगे फिर alter plus करेंगे अब alter plus करते ही मान यह क्या करेंगा देखिए एक range कम छूट गई पिर से इसको करते हैं यहां पर इसको select करके इसको select करके alter, control G करेंगे, यहाँ पर special करेंगे, यहाँ पर blank करेंगे, यहाँ पर ok करेंगे, और alter plus करेंगे, तो अब यह देखिए आपके subsidy का total एक बार में calculate हो जाएगा, इसी तरह से हम quantity को भी calculate करेंगे, control G करेंगे, special करेंगे, blank करेंगे, ok करेंगे, और इसके बाद alter plus करेंगे, वो quantity भी आपकी select कर लेगा, अब इसको highlight कर लीजे, जिससे आपको पता लगे कि आपने कौन सा portion calculate किया है, इसको भी आप insert वाले method से एक साथ highlight कर सकते हैं, so this is a easy method to calculate the subtotal of entire worksheet by the single shortcut key, तो अगर आपको ये information अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चानल घता नगरवाल IT Informer को subscribe करेंगे, like करिए, comment करिए, community के जाए, मेरे social media link को follow करिए और please run करिए watch time के लिए आप लोगों की हमें जरुरते, thank you.